पहले आज जो स्टॉक फोकस में है वो है अंबुजा सीमेंट, जहां अदानी ग्रुप के प्रमोटर एंटिटीज़ ने अपना 4000 करोड़ रुपए का जो शेयर वैल्यू है वो यहाँ ब्लॉक डील के जरिए बेचा। ब्लॉक विंडो में ट्रांजैक्शन हुआ और कहीं ना कहीं येस्टरडे भी स्टॉक डेज हाई पे बंद हुआ। आज भी लगभग दो से तीन परसेंट की शुरुआती तेजी अंबुजा सीमेंट में ब्लॉक डील के बाद आप देख रहे हैं। ऑब्वियसली जो 4000 करोड़ से ज़्यादा की राशि प्रमोटर्स के पास आई है वो सूत्रों के हिसाब से अपने ग्रुप लेवल पे प्रमोटर एंटिटीज़ में अपना कर्ज कम करने के लिए यूज़ हो सकता है। इसके अलावा टीवीएस मोटर्स आज फोकस में है। इनका एक नया प्रोडक्ट जुपिटर वेरिएंट लॉन्च हुआ है। प्राइसिंग सिमिलर रखी है और ब्रोकरेजेस के हिसाब से काफ़ी अच्छी लॉन्च यहाँ आती हुई दिखाई पड़ रही है। यूबीएस की यहाँ खरीदारी की सलाह है। बत्तीस सौ रुपये का टारगेट इन्होंने बढ़ा के अब कर दिया है, जिसके बाद शेयर में आप देख रहे हैं तीन परसेंट का अप मूव। तो नए जुपिटर के लॉन्च के बाद स्टॉक में अच्छा ट्रैक्शन। और आखिर में railtel स्टॉक में तीन चार परसेंट की शुरुआती तेजी, पचास करोड़ से ज़्यादा का इनको order UP police recruitment promotion board से मिला है, जिसके बाद शेयर में आज आप शुरुआती तेजी देख रहे हैं।
ओके, तो ये सारे वो काउंटर्स जहां पर एक्शन बनता हुआ, इनफैक्ट railtel अच्छा मूव दिखा रहा है। आ, इस पर एक क्विक कॉल ले लेते हैं। railtel, RVNL, IRFC, ये तीन चार Stocks हैं जिनमें हरकत देखने को मिली है। बहेती जी, इनमें से कोई जो आपको फिलहाल पसंद आ रहा है चार्ट्स पर?
आई थिंक RVNL का चार्ट स्ट्रक्चर अच्छा बना हुआ है क्योंकि एक बेस बनाकर अब स्टॉक वापस मूव दे रहा है। पिछले सात आठ दिनों से कंसोलिडेशन था और आज एक फ्रेश ब्रेकआउट दिखा रहा है, तो मुझे लग रहा है 623 तक का ये जाने का मोमेंटम बन सकता है यहाँ से, क्योंकि इसका रिसेंट हाई था। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो 560 का एक एसएल मेंटेन करे और 623 तक के टारगेट के लिए इसमें खरीदारी की जा सकती है।
ओके, तो ये RVNL बेस्ट सूटेड कैंडिडेट रहेगा। ये जो पूरी हरकत हमने देखी है आज रेलवे काउंटर्स में uh, लौटती हुई। बाय द वे, एक और ट्रेड जो वायदे बाजार में अब थोड़ी सी अपनी चाल को नरम कर रहा है, जीएमआर एयरपोर्ट। जीएमआर एयरपोर्ट में कुछ कुछ पोजीशंस अनवाइंड होने लगी हैं। यहाँ पर ये काउंटर करीब डेढ़ परसेंट नीचे दबाव में और इसके एब्सोल्यूट विपरीत आपका इंटरग्लोब एविएशन है। आ,
बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।